हाई फ्रेंड्स मैं सुकल पतिल पुर रहा हूँ आज हम देखेंगे एक्जांपल नंबर टू इन गिवन फिगर साइट्स एबी एड एड एसी ऑफ ट्राइंगल एड एक्सेंड टू पॉइंड पी एंड क्यू रिस्पेक्टिवी मिंस यहां पर इसा बूल रहा है हमको एड एसा बनाना है और एस हमको एड़ा है जो लाइन एक्सटेंड ओ मिंस यहां से यहां से निकाल हैं यहां पी रहा है और कि आपट्छा पट्रेंगल की ईंगass झींट भीप्लेंच क्यू एक्सेंड दिए और फट्रेंटेंट्टा क्यू यहां पर हमको पॉप्य लग तो यहा बड़ा है angle और ये angle चोटा है फिर show that AC greater than AB means यहाँ पर ऐसा बताना है कि side AC है जो means यह वाली side है बड़ी है और यह वाली चोटी है ऑके तो यहाँ पर यह बड़ी है यह चोटी हमको याद रखना है तो एक काम कर रहे हैं इसको लॉंगेस side है ऐसा L लिखे समझाते हैं और यह स्मॉलेस साइड है एस तो यह याद रहे सम करते हैं इस वज़े से अब आप बोलोगे कि सर कि यह कॉंसेप्ट में क्या है पहले कि इसकी क्या नॉर्मल बेजिक कॉंसेप्ट समझ जोते हैं सब्सक्राइब एक लाइन के अंदर आप सिंपल सा बात समझ लो सब्सक्राइब यहां पर एक यंगल बनाया यह वाला मैंने एक यंगल बनाया यह स्ट्रेट लाइन यह वाला एंगल बढ़ा है तो इस बूले him अगर यह चोटा है तो यह आट। एंगल बनाया है ज्ट कि टो इस बढ़ आद बной के आइग जाएगा same thing अगर ऐसा बोलें कि straight line के अंदर एक angle बनाया है अगर यह चोटा है तो यह automatically बड़ा हो जाएगा तो हम अगर दूसरी straight line लें यहां से मैंने ऐसे बनाया अब मैं बोलों यह वाला angle चोटा है तो automatically यह वाला बड़ा हो जाएगा straight line के अंदर तो यह आपको याद रखना है सेम यहां पर इसके उपर यही फॉलो किया यह एक्जाम्पल में हम स्टार्ट कर रहे हैं let's say angle PBC is X means हमको PBC इसको हम X बोल रहे हैं और BCQ को हम Y बोल रहे हैं तो यहां पर क्या है कि angle यहां पर यह angle means X plus angle ABC is equal to 180 यह कैसे किया आपको बताओं देखो PBC यह वाला X है और दूसरा ABC means यह वाला हमको find करना था तो हमने क्या किया यहां पर यह एक straight line है यह हमारी एक straight line हैं को स्ट्रेट लाइन का फॉर्मुलय किया है दिस एंगल प्लस इस एंगल is equal to 180 होता है मैंने आपको बता यह था फिर भी बता रहूं कोई भी 2 एंगल हो यह दो यह और य यह थे यह यह जाएक होगा तो इसका और इसका दोना लाउर का कितना होगा 180 होम calculated यहाँ पर पहले ही लिख जिया है 180 minus x क्यों यह हमारा answer आएगा answer means यह अंदर बीच में solution आएगा इस वज़े से अगर यह x होगा तो यह कितना हो जाएगा 180 minus x ही हो जाएगा तो हमको यहाँ पर value c is equal to 180 क्यों यह स्ट्रेट लाइन है स्ट्रेट लाइन में क्या होता है यह और यह एंगल का टोटल किता होता है 180 हो जाता है तो पी बी सी तो हमको कितना दिया हूँ एक सपोज किया हमने तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर कैसे होगा आप समझ सकते हैं कि सर्फ एक सी बी और बी सी क्यू एंगल एक सी बी प्लस एंगल B C Q is equal to 180 हो जाएगा एंगल A C B कितना है हमारा A C B हमको मालूम नहीं है और B C Q कितना है B C Q हमारा Y तो यह हमारा Y था फिर हमने क्या किया है यहाँ पर एक स्टेप और लिख रहा हूं कि एंगल A C B हमारे पास मालूम नहीं है प्लस B C Q कितना था Y था is equal to 180 य को वह साथ लेकर जाएगे तो एंगल A C B is equal to 180 minus Y तो हमको यह वाला सेम मिल गया तो यह कैसे मिल आपको समझ में आ गया होगा दोनों यह दोनों स्टेट लाइन से हमने यहां पर फाइंड किया हुआ है उसके बाद क्या होगा यहां पर देखो मैंने यह concept आपको समझाया था कि अगर यह बड़ा है तो इसका दूसरा एंगल चोटा हो जाएगा अगर यह चोटा है तो इसका दूसरा एंगल बड़ा हो तो अब देखो यहा हमें इसके पहले सम्मे में आपको बताया था वो सबस्क्त हुआ है तो उसका सामने वाला जो ओक केसी साइड होग भिल कि अगर ऑल्र पर यह स्माले हार यह साइड होगा जाएगा तो due अगर हम ऐसा बुले किई यह ρुआट साइड है अहीं लांगे साइड है तो एसा बोल सकते हैं इसका पॉसिट वाला इंगल फीसे बढ़ा हो जाएक और वो ही हमको पूरू करना है तो हम इजली कर सकते हैं तो यहां पर हमने सबसे पहले क्या लिया कि सर यहां पर गिफ़न है और पीबी एंगल P B C less than angle Q C B, यह हमारे पास गिवन था, तो P B C क्या था हमारा P B C हमारा X था, Q C B Q C B यह हमारा Y था, तो हमने इसकी X और Y value पुट कर दी, अब क्या कि हम इने दोनों साइट मैनस से मंटिपलाई किया, क्या कि हमने दोनों साइट मैनस से मंटिपलाई किया तो यहां पर minus से multiply करोंगे तो क्या होगा x को minus x लिखना पड़ेगा और y को minus y पर सर यह less than हमारा यहां पर greater than क्यों हो गया उसकी वज़ा क्या है तो हम उसको एक example के form में ले सकते हैं for example यहां पर 2 less than 3 है अब हम यहां पर minus अगर minus से multiply करेंगे तो क्या होगा minus 2 less than minus 3 अब आप बोलोगे के सर अगर हम यहां पर less than ही रहने देंगे तो यह condition रॉंग हो जाएगी क्योंकि minus 3 छोटा होता है और minus 2 बड़ा होता है तो always जब भी हम इसको यहां पर ऐसे हो less than greater than कहीं पर भी हो अगर हम minus से multiply करें तो यहां पर उसका जो बीच वाला जो sign होता है वो क्या होता है चेंज हो जाता है उसकी वज़या समझ में आगया होगा क्योंकि minus 3 छोटा है और यह बड़ा है तो obviously यह sign यहां पर चलेगा नहीं तो हमको यह wrong है यहां पर हमको समझ में आगया होगा अब हम क्या करेंगे दोनों साइड 180 एड़ कर देंगे तो 180 minus x 180 minus y अब 180 minus x तो क्या था यह हमारा यह वाला एंगल था sorry यह वाला एंगल था x और 180 minus y क्या था यह वाला एंगल था यह दोनों का value जो था हमने a b c और a c b यह दोनों हमने रख दिया अब a b c क्या था तो a b c means a b c उसका opposite side क्या था यह वाला था यह वाला a c था तो हमने a c लिख दिया अब इसका opposite side क्या था a b था तो हमने a b लिख दिया तो यहां पर क्या होगा अगर यह बड़ा था angle तो इसका opposite side भी बड़ा होगा, ये बड़ा था angle तो इसका opposite side भी बड़ा होगा सेम वैसे ही ये छोटा था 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 उसका opposite side वो छोटा होगा यहाँ पर प्रूव हो रहा है AC greater than AB तो मेंस ये आपको समझ में आ गया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज ये चैनल को सब्सक्राइब करें अपने स्कूल फ्रेंड्स के साथ सहर करें थैंक्यू फो वाचिंग इस वीडियो